Sub division Mahore के फड़ी इलाका में जो है एक पूर्व एमएलए के द्वारा जो है गवर्नमेंट जो बिल्डिंग है उस पर जो है एक तरह से कब्ज़ा ही किया गया है और काफ़ी देर से जो है पुलिस प्रशासन में इस तरह इसकी कंप्लेंट्स की जा रही हैं, लेकिन अभी तक जो है कोई कार्रवाई देखने को नहीं मिली है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Ayan Malik साहब, जो कि Sarpanch भी हैं और आम आदमी पार्टी के नेता भी हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे। इनका एक वीडियो भी वायरल हुआ था सोशल मीडिया पे, क्या कुछ मामला है पूरा? सर, क्या ये पूरा मामला है और किस तरह से एक गवर्नमेंट बिल्डिंग पे जो है कोई पूर्व एमएलए या कोई पार्टी नेता जो है वो इस तरह से कब्ज़ा कर सकता है?
देखो जी, मैं आपका बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ। देखो जनाब, आ, मैं नहीं, मैं आवाज़ मैं अकेला नहीं लड़ रहा हूँ, मैं उस जनता के लिए लड़ रहा हूँ। हम अपने हक़ के लिए लड़ रहे हैं। हमें किसी से कोई दुश्मनी नहीं, किसी से कोई लड़ाई नहीं है, कोई झगड़ा नहीं है किसी नेता से या किसी पार्टी बेस पे हम किसी से लड़ते हैं। मसला ये है कि हमारा अगर हमारी लड़ाई ये चीज़ की है उनके साथ कि आप अगर देने की दूर के काम है आपके देना, आपने उल्टा ही गवर्नमेंट बिल्डिंग पे कब्ज़ा करके रखा है। उसमें मैंने एक वीडियो डाला था, वीडियो एसडीएम साहब ने उस टाइम एक क्विकली एक्शन भी किया, एईडब्ल्यू को लिखा। एईडब्ल्यू ने आज भी मेरी बात हुई, उन्हें बोला कि हमने लिखा है जी ऊपर। देखो एईडब्ल्यू जो है वो कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि वो डरता है। देखो एक लीडर से तो एक अफसर, उसको मैंने बोला भी, फ़ोन कॉल पे हमारी बात हुई, मैंने उनको बोला कि यार जो पावर आपके पास है, अगर इस जगह में होता तो मैं चौबीस घंटे में बिल्डिंग खाली कराता। उन्होंने बोला जनाब मेरी बेबसी है, मैं कुछ नहीं कर सकता। तो कहीं ना कहीं जो है एडमिनिस्ट्रेशन भी चुप है। मैं एडमिनिस्ट्रेशन से ये चीज़ पूछता हूँ, डीसी मैम चुप क्यों है इस चीज़ पे? एक Ex MLA building government को ऑक्यूपाइड करके रखता है, अगर कोई वो भी Personal Security जो उसके पीएसओ है, उसके साथ में ही कुछ कुछ फुट फुट पे उनका घर है, कोठी है, क्या उस कोठी में वो जगह नहीं है उनके लिए? सैंपल्स पूरे Sub Division Mahore के सैंपल्स आते हैं वहाँ पर वाटर, और वो बाहर पड़े हुए हैं। यार वहाँ के लोग भी तो कुछ कहते हैं, वो भी तो चाहते हैं आज़ादी। यार आपने आपने उल्टे ही बिल्डिंग्स पकड़ के रखी हैं, आखिर आपकी ये नेतागिरी है? आपने कल को फिर इलेक्शन में उतरना है। आज तो एसटी रिजर्व हुई है, Mamtaz साहब ने फिर उतरना है इलेक्शन में। आखिर वहाँ क्या जवाब देंगे उस जनता को? Gulabgarh से लेकर कुंडरदान जो लास्ट बुदल तक डिस्ट्रिक्ट रजौरी को मिलता है, शेरगढ़ी, केर चटाली, चाई फुकोली, कालाबान, ये सारा एरिया दरमाड़ी तक, थुरू थुरू ब्लाक को भी ऐड किया इसके साथ। मैं कहता हूँ कि इस जनता को क्या जवाब दोगे आप? आपसे हमारी कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। मैं ये कहता हूँ कि उस अवाम का खून क्यों चूसा तुम लोगों ने? आज तक तुमने राजनीति की वहाँ पर, जितने भी लीडर आए, मैं कहता हूँ आज वहाँ के बीजेपी का लीडर क्यों चुप है इस चीज़ पे, वो क्यों नहीं बोलता? वहाँ एनसी के जो एक्स मिनिस्टर हैं वो क्यों चुप हैं, वो क्यों नहीं बोलते? आखिर उनने भी तो कैंडिडेट उतारना है अपना इलेक्शन लड़ने के लिए। Mamtaz साहब चुप क्यों है? Mamtaz साहब को तो इस पर बोलना चाहिए था कि ये बिल्डिंग जो है इसको मैं हटा लूँगा जी। ये अगर एसएसपी को ऑलरेडी दो हज़ार इक्कीस नवंबर में लिखा जाता है कि और S D P O Mahore को लिखा जाता है कि इसको ऑक्यूपाइड किया जाए, एक रूम को जो बिल्डिंग जो ऑक्यूपाइड है इसको खाली किया जाए, एक रूम खाली किया जाता, पूरी बिल्डिंग उनको दी जाती है। ये क्या चक्कर है? पुलिस पुलिस प्रशासन तो भी सोया हुआ है ना। देखो एसएसपी रियासी को इस चीज़ पे निगरानी करनी चाहिए, इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। और जो कंसर्निंग हमारे जो हमारे एक्सीन साहब हैं इसके पीएचई के, उनको भी देखना चाहिए यार आपकी बिल्डिंग अगर पकड़ी हुई है, आखिर ये पब्लिक का, ये पब्लिक की एक प्रॉपर्टी है, ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है, पब्लिक के लिए तो बनाई गई है। अगर आप गवर्नमेंट बिल्डिंगों पे ही कब्जा करोगे, आखिर ये आम आम जनता कहाँ जाएगी?
अयन, ये पीएचई की बिल्डिंग है और किस पे कब्ज़ा किया और किस तरह का कब्ज़ा है? जिस तरह सिक्योरिटी की बात बात कर रहे हैं, क्या कब्ज़ा किस तरह का है?
देखो जी, Water testing Lab है ये।
हम्म।
इसमें मुझे इस बिल्डिंग के अंदर जाने में, इसके डॉक्यूमेंट्स निकालने में कम से कम मुझे पंद्रह से बीस दिन लगे।
हम्म।
जब मैंने पूरी पूछताछ की, मैं जब भी उतरता हूँ एविडेंस के साथ उतरता हूँ।
हम्म।
मेरे पास चिट्ठियाँ हैं, जो चिट्ठी एसएसपी को लिखी गई है, फिर एसएसपी ने वायरलेस मैसेज भेजा एसडीपीओ Mahore को।
ये किसने लिखी है एसएसपी को चिट्ठी?
एसएसपी को एक्सी ने यही ने लिखा है।
अच्छा, ये मतलब खाली करवाया जाए।
हाँ, यही ने लिखा है कि हाँ बिल्कुल खाली करवाई जाए।
कितनी जगह है जो कि, किया गया? एक रूम है, दो रूम है, कितने?
देखो और सर बड़ी बिल्डिंग है, कम से कम पांच रूम है, उसके अंदर लॉबी है, और आपको पता है आज कंप्यूटर भी आने वाले हैं उनके। वाटर टेस्टिंग बिल्कुल जनाब, वाटर जनाब Water testing Lab है।
मतलब कि हर जगह हर जगह पे वो सिक्योरिटी वाले रखे पूरी बिल्डिंग में।
मैं कहता हूँ कि एक जानवर भी बैठता है ना, वो भी सफाई करके बैठता है, वहाँ सिक्योरिटी भी है। और इतना गंद पड़ा हुआ है, इतना गंद पड़ा है कि बिल्डिंग की खसा। अभी जब मैंने वीडियो डाली, फिर जाके ए डब्ल्यू ने वहाँ पर आ, सफाई कर्मचारी भेजे कि इस बिल्डिंग को साफ़ कर दो। मैं ये कहता हूँ,
कब से है ये, कब से हो रहा है?
ये मुझे लगता है डेढ़ दो साल हो गए इस बिल्डिंग के ऊपर कब्जा है, जब से पीएसओ बिल्कुल बिल्कुल यूटी, हाँ यूटी में जनाब मैं कहता हूँ गवर्नमेंट बिल्डिंग जहाँ भी है, इन नेताओं ने अपने इतने बड़े महल बनाए हैं, क्या इस महल के अंदर इनको सिक्योरिटी अगर नहीं ज़रूरत आपको सिक्योरिटी वापस कर दो।
मतलब ये जब से यूटी यूटी में चेंज हुआ उसके बाद वापस कर दो।
भाई हम भी, हमें सरपंच को भी बोला था कि आपको पीएसओ जिसको चाहिए आप दो, भाई हमें हिम्मत नहीं है, हम पीएसओ नहीं रख सकते, हमें जब जगह ही नहीं है हम कहाँ घुमाएंगे उनको।
हम्म
इसलिए आपके पास अगर हिम्मत नहीं है तो आपने लोगों की गवर्नमेंट की बिल्डिंगों में क्यों घुसा के रखे, उनको खाली कराओ ना।
हम्म
<coughs> वहाँ के एसडीएम साहब, मुझे लगता है एसडीएम साहब में भी गुर्दे नहीं है, जहाँ तक मुझे लगता है।
हम्म
अगर एसडीएम साहब में गुर्दे होते ना तो वो इस चीज़ का क्विकली एक्शन करते।
हम्म।
एसडीएम साहब यंग थे, उनको इस, उन मुझे बोलते हैं जी हमें हाई अथॉरिटी को जी इन्फॉर्म किया। अथॉरिटी क्या करेगी, आपकी चिट्ठी नहीं। आप लोगों को बोलते हो मैं ट्रांसफ़र के चक्कर में पड़ा हूँ, यार आप ट्रांसफ़र के चक्कर में पड़े हो, इसलिए यार इधर काम करके तो जाओ, अपनी पहचान को तो छोड़ के जाओ, हमें पता चले कि ये जनता भी अब यहाँ पर एसडीएम यंग आए थे, उनने कुछ किया है। आने वाले स्टार्टिंग दिनों में दस दिन उन्होंने हाल जुल की, उसके बाद वो भी ठंडे हो गए।
कितने लोग होते हैं सिक्योरिटी के वहाँ पे?
सिक्योरिटी चार चार तीन चार चार लोग हैं, चार पाँच लोग होंगे, इतने तो होंगे, क्योंकि Ex MLA हैं वो गार्त मिली है उनको।
हम्म। गार्ड मिली है।
हाँ तो गार्त के लिए आपने अगर उनको नहीं बना, मेरी ए डब्ल्यू से बात हुई थी, उनने बोला था कि उन्हें हमारे से एक हफ़्ता मांगा है कि हफ़्ते में हम कर देंगे।
खाली कर देंगे।
अभी तो हफ़्ता नहीं हुआ, हफ़्ते पंद्रह दिन हो गए। तो मैं ये कहता हूँ, एल जी साहब से भी एक चीज़ कहता हूँ कि आ, और हमारे जो आई जी साहब हैं,
जो सैंपल्स आते हैं उनकी टेस्टिंग कहाँ पे होती है फिर?
और कहाँ हो गई जनाब, बाहर फेंके हुए टेस्टिंग है। मैं आपको फ़ोटोग्राफ्स दूंगा, उसके वीडियोस भी मिलेंगी, वीडियोस भी दूंगा आपको, वो चिट्ठी भी दूंगा। अभी कंप्यूटर आने वाले हैं, आपको पता है जो आ, Water Testing Lab होती है, Sub Division की है, बहुत बड़ी लैब होती है, इसके अंदर कितने सैंपल्स आते हैं। मैंने एक दिन, मुझे कहाँ पता था, मैंने एक दिन उनको पूछा यार आपने मेरे यहाँ से पंचायत से सैंपल्स लिए हैं, उन सैंपल्स का क्या बना? वो कहते हैं जनाब वो सैंपल्स बाहर ही हैं। मैंने बोला क्यों? मैंने बोला आठ नौ महीने हो गए। तो कहते हैं यार आपको क्या बताएं सर कि हमारी जो टेस्टिंग लैब है उसके अंदर पुलिस वाले। मैं क्यों पुलिस वाले, चौकी है कोई चौकी खुली? कहते नहीं वो पर्सनल है, पीएसओ है मुमताज़ साहब की। मैंने फिर काम, मैंने क्या किया, मैं ऐसे मैंने किसी दो तीन वकीलों को पूछा मैंने फ़ोन करके, फिर उसके बाद मैंने गूगल पे पढ़ा कि यार ये जो इस पे गवर्नमेंट जो अगर पुलिस भी होगी ना वो भी कब्जा नहीं कर सकती गवर्नमेंट प्रॉपर्टी पे जब तक उनके पास परमिशन नहीं होगी।
गवर्नमेंट बिल्डिंग पे नहीं कर बिल्कुल।
ये तो पीएसओ है, ये तो एक बंदे के साथ रखवाली है, वो रखवाली उस बिल्डिंग की कर रहे हैं या उस Ex MLA की कर रहे हैं?
तो स्टाफ कहाँ पे है जिसको वहाँ पे तैनात किया गया होगा, ड्यूटी दी होगी?
और जनाब एक रूम दिया गया, वो भी ज़बरदस्ती, बेचारा जूनियर असिस्टेंट है, कोई लड़का लगा हुआ वहाँ, उसी ने उस कोई वही जाता है वहाँ पर, वो शाम को आता है वापस और उधर खस्ता हालत है। अभी कंप्यूटर नए आने वाले हैं वहाँ पर, सामान आने वाला है, लेबॉर्ट्रीज़ के कुछ केमिकल्स आने वाले हैं जिसकी जिसमें टेस्टिंग होती है, वो कहाँ रखेंगे? वो बाहर रखने क्या, बरामदे में रखने या बाहर पेड़ के नीचे रखने? मैं ये कहता हूँ कि उस बिल्डिंग को खाली करवाया जाए जितना जल्दी आकर, अदरवाइज़ मुमताज़ साहब आपको पता है कि आपके लिए इलेक्शन जो है, आपने इलेक्शन इस बार लड़ना है, वो डेफिनेटली लड़ना है आपने, क्योंकि सीट रिजर्व हुई है। आप किस मुंह जाओगे उस जनता के सामने? मैं उसी जनता को बोलूँगा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने तुम्हें पीटा है और तुम जिनने तो तुम्हारा खून खाया है, और आज भी गवर्नमेंट अपनी देने की ढाई साल में इनसे एक ज़रा काम नहीं हुआ, लोगों से कमीशन खाते रहे। ये जितने भी नेता इन्हें सब ने लोगों से कमीशन खाया है, वहाँ कोई ठेकेदार नहीं छोड़ा इन्होंने।
ये ये जो वहाँ पे मतलब ये चीज़ें हो रही हैं, जिस तरह से पीएचई डिपार्टमेंट ने जो कंप्लेंट्स की हैं, एसएसपी को लेटर लिखा है, उसमें क्या मांग की गई है कि खाली करवाया जाए और क्यों नहीं खाली हो रहा है?
जनाब उसमें उनने बोला था कि इसको जितना जल्दी हो सकता है खाली करवाया जाए। चिट्ठी के अंदर लिखा गया था डीएसपी Mahore को, एसडीपीओ Mahore को। तो उस टाइम एसडीपीओ Mahore ने भी चिट्ठी क्लोज करके रखी।
हम्म।
क्यों आप, मुझे नहीं पता क्यों क्लोज करके रखी, वो उनको पता होगा। तो मसला ये है कि जनता भी चाहती है ना, वहाँ वहाँ कोई आवाज़ ही नहीं उठाता जी। मैं अकेला बंदा हूँ जिस जो बंदा आवाज़ उठाता है, लेकिन मैं मरते दम तक आवाज़ उठाऊँ, मैं सच की आवाज़ उठाता हूँ। हमारी प्रॉपर्टी है, वो मेरी भी प्रॉपर्टी, वो उस जनता की भी प्रॉपर्टी। गवर्नमेंट ने हमें बिल्डिंग दी है ना, फड़ी में है। मैं एज अ सोशल एक्टिविस्ट भी उन लोगों के लिए काम करता हूँ, एज अ Sarpanch भी काम करता हूँ। अब तो मैं अपनी पार्टी में भी हूँ, लेकिन मैं पार्टी के माध्यम से ये नहीं कहता हूँ कि यार मैं पार्टी की तरह अपनी वो कर रहा हूँ। अगर मैं भी गलत हूँ मुझे ही पकड़ो भाई, गलत है। लेकिन मैं ये चीज़ कह रहा हूँ कि जनता को जनता जिसको मर्जी वोट दे, लेकिन मैं ये कहता हूँ मुमताज़ साहब कल आपने ग्राउंड पे जाना, आखिर क्या जवाब दोगे आप? आपने तो खुद अपने से पल्ले से तो कुछ लोगों को दिया नहीं उस ढाई साल में या तीन साल में, उल्टा ही गवर्नमेंट की बिल्डिंग पकड़ के बैठे हो आप। इसको खाली करवाया जाए। और मैं आईजी साहब से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस बिल्डिंग को जितना जल्दी हो उतना खाली करवाया जाए। और वहाँ जो हमारे चीफ साहब हैं जो पीएचई के, उनसे भी गुजारिश है कि इसको खाली करवाया जाए।
तो ये देख सकते हैं आप किस तरह से जो पीएचई विभाग के जो उच्च अधिकारी हैं न जाने कहाँ सोए हुए हैं। पिछले डेढ़ दो साल से उनकी बिल्डिंग पे कब्ज़ा हो रखा है, लेकिन कोई भी कार्रवाई देखने को नहीं मिल रही है। और जो वहाँ उस कुर्सी पे लोग बैठे हुए हैं, वहाँ पे जो अधिकारी हैं पीएचई विभाग के, उनके द्वारा जो लेटर्स भी निकाले जा रहे हैं उस पर भी कोई कार्रवाई जो है वो देखने को नहीं मिल रही है। आता समय ही बता पाएगा कि किस तरह की कार्रवाई जो है यहाँ पे होगी और ये बिल्डिंग जो है वो खाली करवाई जाएगी भी या नहीं करवाई जाएगी, आता समय ही बता पाएगा। फिलहाल इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहे news sehar India. मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।